हेलो गाइस, आपका gambit senpai यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो ये वीडियो आपकी सेनपाई एडवर्ड्स की, इसमें मैं आपको गेमिंग एंड anime news देता हूँ। तो अगर आप भी गेमिंग एंड एनिमे में इंटरेस्टेड हो तो इस वीडियो को अच्छे से आप पूरी देख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं अपने Gaming Segment से। और सबसे पहले हम बात करते हैं पहली न्यूज से, जो सबसे बड़ी न्यूज आ रही थी लास्ट वीक की तरफ से, वो ये थी कि आपकी रॉकस्टार ने कंफर्म कर दिया है कि वो लोग GTA 6 के ऊपर काम कर रहे हैं। आप लोगों को अभी तक पता चल गया होगा कि GTA 6 ऑब्वियसली बात है कि one of the popular game होने वाली है और gta 5 अभी पॉपुलर गेम अभी भी चल रही है सात आठ सालों के बाद भी, तो क्या ही कह सकते हैं। तो रॉकस्टार वालों ने दो तीन दिन पहले अपने ट्विटर पे एक पोस्ट डाला था जिसमें वो लोग अपने फैंस को कह रहे थे कि आप में से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि जीटीए सीरीज की नई गेम कब आने वाली है और कब आएगी, कैसी आएगी। तो लोगों ने बता दिया कि वो नए प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं जो कि आपकी जीटीए की नई गेम होने वाली है, नई एंट्री होने वाली है, जो कि फाइनली हम गेमर्स के लिए तो एक बहुत ही बढ़िया बात है। क्योंकि मैं पर्सनली बात करूँ तो मेरे को gta 5 से मैं देख देख के थक गया था, कुछ नई गेम हो तो पर्सनली मेरे को भी बढ़िया लगे और gta 6 एक बढ़िया गेम हो सकती है, ऑब्वियसली बात है। रॉकस्टार अच्छी ही गेम बनाता है, चाहे डिले करे चाहे गेम को बहुत ही लेट लेके आए, बट फाइनली अपनी गेम को एक बढ़िया गेम लेके आता है। आर डी ए 2 भी एक अच्छी एग्जांपल है, बढ़िया गेम थी। हाँ पीसी में जब आई थी उसका पोर्ट खराब था, बट वो उसकी बात रहने देते हैं क्योंकि गेम बढ़िया है। और होप करते हैं कि gta 6 भी आपकी अच्छी होनी चाहिए। और जो आपकी जो लास्ट लीक्स एंड रूमर्स आ रहे थे gta 6 से रिलेटेड, वो यही आ रहे थे। आप लोगों को भी पता होगा कि gta 6 आपकी वाइस सिटी के ऊपर बेस्ड होने वाली है, मायामी के ऊपर। और शायद से ये भी बोला जा रहा था कि जो gta 6 का जो मैप होगा या कंटेंट होगा वो gta 5 से छोटा होगा, बट टाइम टू टाइम उसके ऊपर अपडेट आएगा। तो ये चीज शायद से अगर सही में ये लोग इंप्लीमेंट करते हैं तो मे बी ये चीज खराब हो या अच्छी चीज हो, वो तो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा। बट जो लोग इस गेम को पायरेट करके खेलने वाले होंगे या नहीं, वो लोग अपडेट को इतनी इजीली नहीं कर पाएंगे, पता नहीं। अब let's see, देखते हैं क्या होता है। और जो नेक्स्ट न्यूज है ये भी आपकी रॉकस्टार की तरफ से ही है। आपका जो gta 5 का जो अपडेटेड वर्जन है, मतलब जो PS5 and Xbox Series S and X के ऊपर जो अपडेटेड वर्जन है वो आपका फिफ्टींथ मार्च को आने वाला है। तो अगर आप लोगों के पास xbox series S है, X है या PS5 है तो आप लोग फिफ्टींथ मार्च तक वेट कर सकते हो, फिर आपको नया अपडेटेड वर्जन gta 5 का खेलने को अच्छी तरीके से मिल जाएगा। तो या जो भी अगर आप लोग gta 5 के अपडेटेड वर्जन के बारे में वेट कर रहे थे तो ये रही आपकी न्यूज। एंड आपकी जो नेक्स्ट न्यूज है ये भी आपकी बहुत ही बड़ी न्यूज थी। मैंने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो नहीं बनाया। सोनी ने बंजी जो स्टूडियो है उसको खरीद लिया है, जो कि इसकी जो प्राइस लगाई है सोनी ने वो है आपकी 3.6 बिलियन डॉलर्स में बंजी को खरीद लिया है सोनी ने। अगर आप लोगों को नहीं पता कि बंजी स्टूडियो क्या है और उन्होंने कौन सी गेम्स बनाई है, तो बंजी ने हेलो की स्टार्टिंग की गेम्स बनाई है, हेलो जो xbox की थी, और साथ ही में बंजी ने डेस्टिनी सीरीज बनाई है, डेस्टिनी 1 एंड 2, जो कि मैं बोलूंगा आप लोगों को शायद से इन गेम से कोई फर्क ना पड़े, बट बंजी ने अच्छी खासी गेम बनाई है जो कि अब ये सोनी की तरफ जा रही है। और साथ ही में बंजी की तरफ से ये स्टेटमेंट आ रही थी कि चाहे उनको उनको सोनी ने खरीद लिया हो, बट वो अपनी जो गेम्स है वो सारे प्लेटफॉर्म पर निकालेंगे। और अच्छी बात है ये निकालेंगे, अगर और निकालेंगे भी तो कब तक निकालेंगे, बट ये मैं सच बता रहा हूँ, ये एक बढ़िया बात है। और इसके बाद सोनी प्ले वालों ने भी एक स्टेटमेंट दी थी कि ये जो उन्होंने अक्वायर किया, इन्होंने ये जो बंजी को खरीदा है, ये कोई माइक्रोसॉफ्ट के लिए कोई जवाब नहीं था, ये उन्होंने सिर्फ खुद के लिए खरीदा है, जो भी उन्होंने ऐसे कुछ स्टेटमेंट दी थी। बट इसके साथ में जो सबसे बड़ी जो न्यूज आ रही है, ये भी कुछ लीक्स आ रहे हैं या र्यूमर्स आप इसे बोल सकते हो कि जो सोनी है अदर बहुत सारे जो स्टूडियोज को बाय कर सकता है, लाइक आपका कैपकॉम एंड कोनामी, जो कि ये दोनों मैं बोलूंगा बहुत ही बड़े स्टूडियोज हैं। वैसे अब ये जो चीज है सही होगी कि नहीं होगी वो तो एक अलग बात आ जाती है। आ, ये जो न्यूज है आपको इसके बहुत सारे आर्टिकल्स आपको ऑनलाइन देखने को मिल जाएंगे, आप जाकर के देख सकते हो। एक का स्क्रीनशॉट मैं खुद भी दिखा रहा हूँ आपको, वीडियोस भी देखने को मिल जाएंगी। बट बट हाँ, ये मैं चीज कह सकता हूँ, अगर ये जो अक्वायर या ये जो एक्विजिशन या डील अगर होती है कोनामी, कैपकॉम एंड प्लेस्टेशन की, तो ये होने वाली बहुत ही बड़ी डील होने वाली है, मतलब बिग डील होने वाली गेमर्स के लिए। तो इस चीज को आप कंसीडर करके चल सकते हैं। एंड आपकी जो नेक्स्ट न्यूज है ये है आपकी GhostWire Tokyo की तरफ से। आप लोगों को पता होगा ये जो गेम है आपकी प्लेस्टेशन एक्सक्लूसिव गेम थी और इस गेम को बथेस्दा बना रहा था। और आपको पता है कि अभी जो xbox ने माइक्रोसॉफ्ट ने बथेस्दा को पहले ही खरीद लिया था, तो ये गेम जो है अब आपकी पीसी में भी साथ में लॉन्च हो रही है या पहले से इनका मोटिव था पीसी में लॉन्च करने का, वो आइडिया नहीं, बट ये गेम आपकी ट्वेंटी फिफ्थ मार्च को पीसी में भी आ रही है, जो कि मैं बोलूंगा मेरे को तो बहुत ही बढ़िया लग रही है और मैं इस गेम के लिए एक्साइटेड भी हूँ बहुत ज्यादा। इसकी पीसी स्पेसिफिकेशंस आ गई है और साथ ही में कहा जा रहा है कि ये जो गेम है आपकी नेक्स्ट जेन वाली गेम, ट्रू नेक्स्ट जेन वाली गेम होने वाली है, मतलब कि नेक्स्ट जेन नहीं मतलब करंट जेन, अब नेक्स्ट जेन कहाँ ही रह गया, वो करंट जेन हो गया, तो अभी भी लोग नेक्स्ट जेन ही कहते हैं। बट या अगर मैं इसकी सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको स्क्रीनशॉट अभी दिखा रहा हूँ कि इसका जो मिनिमम पीसी रिक्वायरमेंट है वो भी बहुत ज्यादा है। I seven forty seven seventy K इसके अंदर चाहिए सीपीयू और रिकमेंडेड में आपको चाहिए I seven sixty seven hundred K और राइजन की तरफ से देखें तो Ryzen five twenty six hundred, जो कि मैं बोलूंगा फेयरली न्यू है, कंसीडर कर सकते हो कि नया ग्राफ नया ही सीपीयू है। और ग्राफिक कार्ड में देखे तो इसको मिनिमम चाहिए टेन सिक्सटी टेन सिक्सटी और फिफ्टी फाइव हंड्रेड एक्स टी और रिकमेंडेड में देखो तो टेन एटी चाहिए इसको, टेन एटी और फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स टी। जो मेरा ग्राफिक कार्ड है fifty seven hundred X T A M D की तरफ से, वो इसका रिकमेंडेड से थोड़ा सा ही ऊपर है, आप सोच सकते हो। और ये टेन, ये टेन एटी पी सिक्सटी का होगा, ये टेन एटी पी सिक्सटी का सिस्टम रिक्वायरमेंट है रिकमेंडेड वाला। और अगर हम इसकी स्टोरेज की बात करें तो ये ट्वेंटी जीबी अवेलेबल स्पेस मांग रहा है। ट्वेंटी जीबी I guess कम है शायद, बट मेरे को करंट जन गेम बोल करके ट्वेंटी जीबी मेरे को लगता है कि थोड़ा सा कम है, बट uh, सही साइज है इसका। मे बी इसका जो गेम प्ले टाइम है वो थोड़ा सा कम हो, बट मैं इस गेम के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। Let's see uh, कैसी गेम होने वाली है ये और कैसी गेम होगी। मैं तो वो खेलूंगा पक्का जरूर से, मजा आएगा भाई बहुत। लाइव स्ट्रीम भी कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। और ये गेम अभी आपकी प्री परचेस पे तो है ही, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज की आपको ये मिल जाएगी steam and Epic game store के ऊपर आपको ये प्री परचेस में मिल रही है। और प्ले स्टेशन वालों का अपना प्राइस होगा, मैंने प्ले स्टेशन स्टोर अभी तक देखा नहीं। तो ये था आपका Gaming Segment. नेक्स्ट सेगमेंट पे चलते हैं, anime news के सेगमेंट पे चलते हैं। और anime news से जो सबसे पहली जो न्यूज आ रही है वो आपकी आ रही है attack on टाइटन की तरफ से। आ, अगर आप लोगों को नहीं पता माई एनिमे लिस्ट के बारे में, माई एनिमे लिस्ट एक आपकी सबसे बड़ी एनिमे लिस्ट वाली एनिमे कम्युनिटी वाली वेबसाइट में बोलूंगा, उसके अंदर अभी तक सबसे जो मोस्ट पॉपुलर एनिमे था वो था death note. Attack on Titan ने डेथ नोट को भी पीछे छोड़ दिया है। अभी अटैक ऑन टाइटन सबसे ज्यादा मोस्ट पॉपुलर एनिमे बन चुका है, जो कि मैं बोलूंगा बहुत ही बढ़िया बात है। मैं डेथ नोट को मोस्ट पॉपुलर एनिमे देख देख के थोड़ा सा मैं थक चुका था, थोड़ा सा। हाँ, अटैक ऑन टाइटन डिजर्व भी करता है मैं तो बोलूंगा, और बढ़िया है, बढ़िया है, मैं, मैं, मेरे को बढ़िया लग रहा है, मतलब एग्जैजुरेट नहीं कर रहा बट बढ़िया है। तो और चलिए ज्यादा अब अटैक ऑन टाइटन के बाद छोड़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज पर चलते हैं जो कि है demon slayer की तरफ से। demon slayer का जो सीजन टू का जो इस वीक का जो एपिसोड था, आपको पता होगा संडे को जो आया है, जो पब्लिक का रिएक्शन है बहुत ज्यादा ऑसम बोल रहे हैं। मैंने अभी तक देखा नहीं है तो मैं आपको एकदम रिव्यू नहीं दे पाऊंगा, बट पब्लिक रिव्यूज जो है वो तो बहुत ही ऑसम बोल रहे हैं। और अभी आप जाके देख सकते हो ट्विटर पे भी ट्रेंडिंग चल रहा है demon slayer. और साथ ही में न्यूज ये भी है कि जो आपका जो नेक्स्ट वीक का जो एपिसोड है, जो आपका लास्ट एपिसोड आएगा, वो आपका 45 मिनट्स का होगा। तो आप देख सकते हो कि 45 मिनट्स मतलब इन्होंने दो एपिसोड जोड़ दिया। आई गेस जो नेक्स्ट वीक का एपिसोड है वो इलेवेंथ एपिसोड होने वाला, तो उन्होंने दो एपिसोड जोड़ दिए हैं क्योंकि 45 मिनट्स का होने वाला है। तो अगर आप लोग demon slayer देख रहे हो, demon slayer के फैन हो, तो मेरे को जरूर से बताना कि अभी करंटली कितना ऑसम चल रहा है, कमेंट में जरूर से बता सकते हो। जिन्होंने नहीं देखा तो उनको भी रिकमेंडेशन मिली जाएगी। और आप लोग 45 मिनट्स के एपिसोड के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड हो मुझे जरूर से बता सकते हो। एंड जो आपकी जो नेक्स्ट न्यूज है वो आपकी फायर फोर्स की तरफ से है। फायर फोर्स की जो manga है, जो न्यूज आ रही है कि दो एपिसोड के अंदर खत्म होने वाली है। जो लोग फायर फोर्स एनिमे के फैन हैं वो आप जाकर के manga पढ़ सकते हो, खत्म होने वाली है, तो दो चैप्टर्स के अंदर खत्म होने वाली है, तो आप जाकर के पढ़ सकते हैं। तो बस ये न्यूज की वीडियो को इतना ही रखते हैं। थोड़ा नॉइज आने लग गया, अगर आप लोगों को भी नॉइज आ रही थी तो आप मैनेज कर लीजिएगा, कोई बात नहीं, सॉरी। तो बस ये वाली वीडियो तो बस ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जरूर से लाइक कर लीजिएगा। आपको वीडियो कैसी लगी या फीडबैक देना या मेरे को कुछ इंप्रूवमेंट करना तो उसके लिए आप मेरे को कमेंट्स में जरूर से बता सकते हैं। एंड अगर आपको चैनल को सपोर्ट करना है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरी Amazon की अफिलिएट लिंक मिल जाएगी, उससे आप कुछ भी बाय करके तो चैनल को ही सपोर्ट मिलेगा। तो thanks for watching this video, take care, bye bye, sayonara, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।